खाद्य आपूर्ते विभाग ने मंगलवार को इंडरस्ट्रियल तेल के नाम पर पेट्रोलियम प्रोडक्ट की सप्लाई करने वारी एक फर्म पर कारवाई की थी उन्हीं में से मिली जानकारी पर विभाग ने दो अलग-अलग स्थानों पर छापामार कारवाई करती हुए पेट्रोलियम प्रोडक्ट जब्द किया है विभाग ने जी एस्टी के अधिकारियों को भी सूचना दी है देखे खास रिपॉर्ट खादेवम आपूर्ती विभाग ने मंगलवार को चंदर नगर के इंडरस्ट्रियल श्रित्र में स्थित मार्क इंटरप्राइजस पर छापामार कारवाई की थी देरसल विभाग को सूचना मिली थी कि यहां इंडरस्ट्रियल तेल के नाम पर पेट्रोलियम प्रोड़क्ट की सप्लाई की जा रही है इस प्रोड़क्ट के लिए विस्पोटक अधिनियम के तहत लाइसेंस की आवश्रक्ता होती है साथ ही स्टोर करने के लिए सूरक्षा मानकों का पालन करना होता है इस सूचना पर जब टीम मौके पर पहुंची तो वहां पर सूरक्षा के कोई भी उपकरण मौजूद नहीं थे और नहीं फर्म के पास किसी भी प्रकार का कोई लाइसेंस था विभाग ने गोदाम से लगभग 10,000 लिटर पेट्रोलियम प्रोडेक्ट जब किया था फर्म के करताधरताओं से जानकारी ली गई थी कि ये प्रोडेक्ट जिन्हें सप्लाई किया जाता है उनसे मिली जानकारी के अनुसार वभाग की टीम ने बुधवार को दो इस्थानों पर छापामार कारवाई की जिसमें स्वास्तिक इंटर्प्राइजेस से 14 ड्रम और प्रगती इंटर्प्राइजेस से 9 ड्रम पेट्रोलियम प्रोड़क्ट जब्त किये गए प्रगती इंटर्प्राइजेस के कल बिल वहां मिले थे हम दो तो देर रात जाँ चलती रही और आज उन दोनों फर्मों पे केट रोड पे अहिर खेड़ी के वहां पे उनकी शौप नंबर दो और आठ नंबर की दुपाने हैं उन पे आच्छा पामार कारवाई की गई देखने में वही सपाया गया तो यह समझ में आ रहा है कि आइल पेंट और पेंट के याड में MTO सॉल्वेंट इसका यूज हो रहा और यह अत्यां जुलन शिंत्पदार थे और इसको इंडस्ट्रिल यूज के लिए होता है कि वह इंडस्ट्रिय इसको ला सकती है और एंड यूजर के तोर पे यूज कर सकते इसकी कहीं भी मार्केटिंग या प्रही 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 बंडारन नहीं हो सकता है तीनोहे फर्म के पास ना तो विस्पोर्टक अधिनयम के तहत कोई लाइसेंस है और नाखिस प्रोडक्ट की सप्लाइ के लिए GST नंबर लिया गया खाद्यापूर्ति विभाग ने GST के अधिकारियों को भी तीन फर्म के बारे में जो अनकारी दी है यूर्ड रिपोर्ट, MP News, इन दौर